ब्रेक के बाद एक बार फिर आप सभी का स्वागत है। और हैकिंग पर सियासत, एप्पल की एडवाइजरी पर सियासी बवाल आखिर क्यों मचा, इसके पीछे क्या कोई दूसरा एंगल था, इसके पीछे का क्या एजेंडा था, यह भी समझने की कोशिश करेंगे। एप्पल आईफोन के कुछ यूजर्स को हैकिंग से अलर्ट रहने का संदेश आया, जिसके विपक्षी दलों के कुछ नेता, जिसमें विपक्षी दलों के कुछ नेता भी शामिल हैं, उनके पास भी इस तरह का अलर्ट आया, बहुत सारे लोगों के पास आया। विपक्षी कुछ नेताओं ने सोशल मीडिया के जरिए एसएमएस का स्क्रीनशॉट्स डालकर सरकार पर जासूसी कराने का आरोप लगाया। हालांकि इस मामले में केंद्रीय मंत्री अश्विनी वैष्णव ने सरकार का पक्ष रखते हुए कहा कि कुछ सांसदों द्वारा सोशल मीडिया पर एप्पल से मिले नोटिफिकेशन को लेकर सरकार बेहद गंभीर है। ये गंभीर मुद्दा माना है सरकार ने और सरकार इस मामले की उसने जांच के आदेश दे दिए हैं और वो इस मामले की तह तक जाएगी। इस पूरे प्रकरण में खास बात यह है कि एप्पल द्वारा यह एडवाइजरी सिर्फ भारत में नहीं बल्कि 150 देशों में भेजी गई है और यूजर्स को सावधान रहने को कहा गया है। यानी कि पूरे वर्ल्ड वाइड जहां वो उनके फोन्स यूज होते हैं हर जगह उन्होंने एडवाइजरी जारी की है। एप्पल ने भी विपक्षी नेताओं द्वारा लगाए गए आरोपों पर सफाई दी है। एप्पल के पास कोई अधिकृत जानकारी नहीं है, कंपनी ने अनुमान के आधार पर यह सूचना भेजी थी। एप्पल ने कहा कि ऐसा हो सकता है कि कुछ थ्रेट नोटिफिकेशंस एक गलत अलार्म हो और कुछ अटैक्स डिटेक्ट ना हुए हों, तो ये एक गलत अलार्म भी हो सकता है। एप्पल ने कहा कि वो इसकी जानकारी देने में असमर्थ है कि उन्हें किस वजह से यूजर्स को ये थ्रेट नोटिफिकेशन जारी करना पड़ा। तो उन्होंने, उनका कहना है कि सारी जानकारी अभी उनके पास खुद नहीं है। वहीं भाजपा ने विपक्षी नेताओं पर इस मुद्दे पर बेवजह राजनीति करने का आरोप लगाया। अश्विनी वैष्णव ने कहा कि आदतन आलोचकों का एकमात्र काम सरकार की आलोचना करना है। इन आरोपों से पहले भी विपक्ष के नेता सरकार पर पेगासस मुद्दे पर आरोप लगा चुके हैं, लेकिन पूरा मामला झूठा निकला और सुप्रीम कोर्ट में भी विपक्षी नेताओं के आरोप ठहर नहीं पाए थे। तो ये एप्पल हैकिंग का मुद्दा पहला नहीं है, इसके पहले पेगासस का मुद्दा भी सामने आया था जो सुप्रीम कोर्ट में ठहर नहीं सका। केंद्रीय संचार, इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्री अश्विनी वैष्णव ने कहा कि केंद्र सरकार ने एप्पल हैकिंग मामले में जांच के आदेश दिए हैं और मीडिया से उन्होंने जब बातचीत की तो उस दौरान उन्होंने कहा कि सरकार इस मुद्दे की तह तक जाएगी, इसके जांच की घोषणा की जा चुकी है।
ये वेग है और आप सब जानते हैं कि एप्पल खुद क्लेम करता है, उनका सिस्टम, उनका एन्क्रिप्शन सिस्टम जिस तरह का है उसके बारे में एप्पल खुद क्लेम करता है कि कोई उसको हैक नहीं कर सकता। दूसरी बात, एप्पल ने अभी कुछ ही समय पहले खुद ने अपना क्लैरिफिकेशन इश्यू कर दिया है कि ऐसा जिस तरह का कंपल्सिव क्रिटिक्स आरोप लगाने की कोशिश कर रहे हैं वैसा कुछ भी नहीं है। 150 देशों में ये इस तरह की एडवाइजरी जारी की गई है। जो लोग देश की प्रगति को पचा नहीं पा रहे, जो लोग देश को ऊपर बढ़ते हुए देख नहीं सकते, वो लोग डिस्ट्रैक्शन पॉलिटिक्स कर रहे हैं।
और एप्पल के अलर्ट मामले को लेकर देश भर में राजनीति गर्मा गई, जिस तरह से आपने देखा। और वरिष्ठ कांग्रेस नेता पी चिदम्बरम ने विपक्षी नेताओं को एप्पल के अलर्ट पर उन्होंने सवाल उठाया। उसके बाद बीजेपी ने आईटी सेल के प्रमुख अमित मालविया और उनके बीच में एक वाक युद्ध सा शुरू हो गया। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर चिदम्बरम ने पहला पोस्ट किया और उन्होंने लिखा कि ये निर्विवाद है कि सैकड़ों विपक्षी नेताओं को एप्पल से उनके फोन से समझौता करने के राज्य प्रायोजित प्रयास की चेतावनी मिली थी। स्टेट स्पॉन्सर्ड। केवल विपक्षी नेता ही क्यों, विपक्षी नेताओं के फोन से समझौता करने में किसकी दिलचस्पी होगी? उनका पूछना था कि केवल विपक्षी नेता ही क्यों। पेगासस रहस्य आज तक नहीं सुलझा और उसके बाद संदेह की उंगली एक सरकारी एजेंसी की ओर उठ रही है। फिलहाल यह सिर्फ आशंका है। ये पी चिदम्बरम का पहला ट्वीट आया और कांग्रेस नेता पी चिदम्बरम की टिप्पणी का जवाब भारतीय जनता पार्टी के आईटी सेल के प्रमुख अमित मालविया ने दिया। उन्होंने 2011 के एक समाचार लेख का स्क्रीनशॉट साझा किया और उन्होंने लिखा कि जब पूर्व वित्त मंत्री प्रणब मुखर्जी के कार्यालय में गड़बड़ी हुई थी तब आप गृह मंत्री थे, क्या इससे खतरे की घंटी बजती है श्रीमान चिदम्बरम? और उस दौरान अगर आपको याद होगा कि एक हैकिंग का, का भी मुद्दा चला था और यह कहा जा रहा था कि मंत्रियों के ऑफिस में बग लगाया जा रहा है और उसके दौरान उसको उसमें जो है गड़बड़ी करने की या रिकॉर्ड करने की कोशिश की जा रही है। इस पूरे मुद्दे पर हमारे साथ बातचीत करने के लिए हमारे संवाददाता शैलेंद्र मिश्रा जुड़े हुए हैं। शैलेंद्र, इस पूरे मामले पर सरकार जैसे ही ये मामला आया और जिस तरह से आरोप लगे, सरकार ने त्वरित कार्रवाई की। अश्विनी वैष्णव ने कहा कि तुरंत इस पर जांच के आदेश दिए जा रहे हैं, तह तक जाएंगे। बावजूद इस पे आ, कुछ लोग इसमें आ, उनको लगता है कि ये आ, उनके या विपक्षी नेताओं को खास तौर पर कि ये एक आ, जिस तरह से पेगासस को लेकर के आरोप लगाए गए थे, इसके पहले बगिंग को लेकर के आरोप चले थे और ख़ास तौर पर वो कांग्रेस के समय में भी चले थे, तो ये कहा जा रहा है कि जी फ़ोन टैप किया जा रहा है। ये बहुत पुराना मुद्दा है, हर बार कुछ नहीं मिलता है तो कहा जाता है कि जी फ़ोन टैप हो रहे हैं।
ये देखिए, फ़ोन टैपिंग का आरोप या फिर किसी की निजी जानकारी को किसी न किसी बहाने लेने का आरोप, ये ऐसे आरोप हैं जो गंभीर है, लेकिन इसके पीछे तथ्य होने चाहिए। अगर आप ये आरोप लगाते हैं तो तथ्य होना चाहिए। विपक्षी दलों पर सवाल इसलिए उठ रहा है कि आप ऐसे गंभीर आरोप लगाने की कोशिश करते हैं जो वास्तव में बिना तथ्य के सामने है। पेगासस को लेकर जो कुछ कहा, मामला कोर्ट में गया और फिर कुछ नहीं निकला। तब भी बीजेपी ने कहा था कि अगर राहुल गांधी को लगता है कि उनका फोन टेप हो रहा है तो उन्हें पहले अपना फोन जमा करना चाहिए। और जब उस पर देखे, आगे देखने को मिला कि वो पूरे तथ्य जो आरोप के तहत कहे गए वो सही नहीं पाए गए और एक तरह से वो मामला जो कहा जा रहा था वैसा बिल्कुल नहीं निकला और कोर्ट में भी ये एक तरह से विपक्षी दल के नेताओं को ये जवाब मिल गया। अब जब एप्पल की तरफ से एक मैसेज आया तमाम विपक्षी नेताओं को, उन्होंने कहा कि केवल विपक्षी नेताओं को क्या है, सफाई में एप्पल ने साफ तौर पर कहा कि 150 देशों में इस तरह के अलर्ट जारी किए गए हैं, सिर्फ भारत से जुड़ा नहीं है। तो क्या विपक्षी दल के नेता ये बताना चाहते हैं कि 150 देशों में तमाम नेताओं, तमाम महत्वपूर्ण व्यक्तियों के फ़ोन टैप या उनकी निजी जानकारी को चुराने की कोशिश हो रही है। तो ये एक तरह से देखें कि बिना तथ्य के आरोप लगा देना, और खुद जब एप्पल ने कहा कि
अच्छा शैलेंद्र, राहुल गांधी राहुल गांधी इसके पहले भी, और खासतौर पर आपने देखा होगा कि जब वो विदेशों में गए हैं तो वहां भी हाथ में फ़ोन लेकर के उन्होंने कहा है कि हमारा फ़ोन जो है ये सेफ नहीं है, ये टैप किया जाता है। लेकिन जब पेगासस का मुद्दा आया था और उनसे कहा गया कि अपना फ़ोन दे दीजिए ताकि हम जांच कर सकें, तो उन्होंने इनकार कर दिया था। तो ये ये दो तरफा राजनीति है।
ये देखिए उसी उसी पे बता रहा हूं कि आप देखिए, आप गंभीर आरोप लगाने का प्रयास करते हैं लेकिन आपके पास तथ्य नहीं होता, और जब सही तथ्य सामने आते हैं तो आप उसे मानने को तैयार नहीं होते, आप उस पर चुप्पी साध देते हैं। और कोर्ट में भी जब आपके एक तरह से पक्ष में कोई फैसला नहीं आता जो आप चाहते हैं, तब उस पर भी आप सवाल उठाते हैं।
जी।
हम देख रहे हैं कि इसमें एप्पल ने कहा कि कोई ज़रूरी नहीं है कि कोई अलर्ट जारी किया जाता है तो उस पर जिस वजह से वो अलर्ट जारी किया जा रहा है या जो आशंका वो सही ही हो, उस तरह के अलर्ट जारी किए जाते हैं। कई बार फॉल्स अलार्म भी होते हैं। तो जब एप्पल खुद ये कह रहा है और ऐसे अलार्म सिर्फ भारत में नहीं 150 देशों में जारी किए गए हैं, तो निश्चित तौर पर ये हाय तौबा मचाना और ये कहना कि देखिए सरकार कोशिश कर रही है, अपने आप में देखिए उनके दावों पर सवाल उठता है।
हम्म
और नीयत पर भी जब पी चिदम्बरम ट्वीट एक्स पर पोस्ट करते हैं और पेगासस की में अभी भी कहते हैं कि हाँ वो, वो मामला एक तरह से पूरी तरह सामने नहीं आया। हम जानते हैं कि किस तरह से विपक्षी दलों के दावों की हवा निकली थी कोर्ट के फैसले के बाद।
जी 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 जी।
तो जब आपके तथ्य सही साबित नहीं होते या बिना तथ्य के कोई आरोप लगाते हैं, सरकार उस पर सामने आती है, इस पूरे मामले पे जांच पे भी सामने, तो फिर आप कहना क्या चाहते हैं?
ठीक है, ठीक है शैलेंद्र।
इसका मतलब आप विक्टिम कार्ड खेलना चाहते हैं। आप ये बताना चाहते हैं, बचाना चाहते हैं जनता को कि देखिए कि हमारे साथ ये कोशिश हो रही है, हमारे साथ ये हो रहा है।
हम्म। जी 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 आपने एक सही पॉइंट कहा कि विक्टिम कार्ड दरअसल खेलना चाहते हैं और जनता के बीच में एक निरीह बन करके कि देखिए सरकार हमारा फोन जो है वो टैप करा रही है और हम लोग के साथ में इस तरह से हो रहा है। फिलहाल बहुत शुक्रिया इस तमाम बातचीत और जानकारी के लिए, और मुझे लगता है कि जनता समझदार है, वो इस सारी बातों को समझती है। बहुत शुक्रिया शैलेंद्र। और रुकेंगे एक छोटे से ब्रेक के लिए, ब्रेक के बाद जब वापस लौटेंगे।